मुंबई में बाबा सिद्धिकी की गोली मार कर हत्या करती गई है। दोस्तों आपको बता दें, NCP अजित पवार गुट के वरिष्ठ नेता बाबा सिद्धिकी की मुंबई में गोली मार कर हत्या करती गई है, बाबा सिद्धिकी को तीन गोली लगी थी, जसके बाद उन्हें लीलावती हॉस्पीटल में एडमिट कराया गया, लेकिन बहां उन् सियास्ट की सियासत में बड़ा नाम है, वो तीन बार विधायक भी रहे हैं, बांदरा इस्ट में बाबा सिद्धिकी पर फाइरिंग की गई, जो की निर्मल नगर पुलिस इस्टेशन के अंतरगत आता है, घटना की सूचना मिलते ही मुंबई क्राइम ब्रांच की टी में स पर गई, वहीं इस मामले में दो शूटर्स को गिरफतार भी कर लिया गया है, आपको बता दें, शूटर्स ने सिद्धिकी पर छे राउंड फाइरिंग की, जिसमें तीन गोलियां उन्हें लगी हैं, एंसेबी नेता और बॉलिवुड में खासा पहचान रखने वाले बाबा सिद्धिकी की सारी डीटेल्स बांकी के तीन शूटर्स को दे रहा था, जाज में पता चला है कि आरोपी सिर्फ फोन पर बाबा सिद्धिकी की लोकेशन को ट्राक कर रहा था, वहीं बाबा सिद्धिकी की हत्या के बाद महौल काफी तनावपुन हो गया है, बाबा स